नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं vitamin e के बारे में, जो आपकी health से ब्यूटी तक के लिए बहुत लाभकारी है। vitamin e बालों और चेहरे की सुंदरता को बढ़ाने में सबसे अहम होता है। यह न केवल बाल और त्वचा को सुंदर बनाता है, बल्कि शरीर के अन्य स्वास्थ्य लाभ भी प्रदान करता है। इसे शारीरिक सुंदरता बढ़ाने वाला विटामिन कहा जाता है। आइए जानते हैं vitamin e के क्या-क्या फायदे हैं। नंबर एक, त्वचा आपके शरीर का सबसे बड़ा अंग है, इसलिए इसकी देखभाल भी उतना ही जरूरी है। त्वचा की ऊपरी देखभाल के लिए आप बहुत सारे प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि क्रीम, साबुन, तेल आदि, लेकिन त्वचा की पूरी देखभाल के लिए इसको अंदर से निखारना भी उतना ही जरूरी है, जिसके लिए vitamin e का इस्तेमाल किया जाता है। vitamin e त्वचा में फ्री पार्टिकल्स के डैमेज को रोकता है और साथ ही टैनिंग प्रॉब्लम को भी कंट्रोल करता है। नंबर दो, अगर आपके बाल कमजोर हो गए हैं, उनमें ड्राइनेस या डैंड्रफ की समस्या है, तो आप vitamin e capsule का इस्तेमाल कर सकते हैं। vitamin e capsule में एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होते हैं। इनके कारण स्कैल्प में ऑक्सीडेटिव तनाव को कम करने में मदद मिलती है, जिससे बालों का टूटना कम होता है। vitamin e capsule खाने और इसे बालों में लगाने से बालों की खोई हुई चमक दोबारा पाई जा सकती है। नंबर तीन, यह आंखों के काले घेरे कम करता है। इस उपाय के लिए आधा छोटा चम्मच बादाम का तेल लें, इसमें vitamin e का एक कैप्सूल निचोड़ दें। इस मिश्रण को काले घेरे पर लगाएं। अच्छे परिणाम के लिए रात भर इस लेप को लगा रहने दें। यह चेहरे के काले धब्बे भी मिटाता है। नंबर चार, vitamin E आई health के लिए अच्छा होता है। इससे एज रिलेटेड मैक्यूलर डीजनरेशन के साइड इफेक्ट को भी कम किया जा सकता है। इसके अलावा vitamin e के इस्तेमाल से मोतियाबिंद के जोखिम को भी कम किया जा सकता है। नंबर पाँच, स्ट्रेच मार्क्स के निशान बहुत ही अजीब दिखाई देते हैं, जो किसी को भी पसंद नहीं। यह त्वचा के ज्यादा खिंचाव के कारण होते हैं। गर्भावस्था और अधिक वजन बढ़ने की वजह से यह हो जाते हैं। स्ट्रेच मार्क्स के निशान पर vitamin e तेल लगाना चाहिए। यह स्ट्रेच मार्क्स के निशान को हल्का करता है। नंबर छह, vitamin e शरीर की इम्यूनिटी बढ़ाने में सहायक है, क्योंकि बढ़ती उम्र के साथ हमारी इम्यूनिटी तेजी से कम होने लगती है, तो ऐसे में vitamin e का सेवन काफी इफेक्टिव होता है। कई रिसर्च में भी यह पाया गया कि वृद्धों द्वारा vitamin e का सेवन किए जाने पर उनकी इम्यूनिटी काफी हद तक बढ़ गई थी। नंबर सात, फटी एड़ियों की समस्या को दूर करने के लिए vitamin e capsule बहुत मददगार है। वैसलीन में vitamin e का एक कैप्सूल निचोड़े, इसे फटी एड़ियों पर लगाएं, आपकी एड़ियां एकदम मुलायम हो जाएंगी। धन्यवाद दोस्तों। वीडियो को लाइक एंड share करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।